दोस्तो आज मेरे दिल आ गया है इस वाले शू पे जिसकी डिटेल्स आज मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ New Balance के New Shoe Alpha Industries 574 के बारे में जिसकी कलर ग्रेडिंग ने मुझे परसनली सम्मोहित सा कर लिया है पता नहीं यार New Balance वाले किस टेकनोलेजी और इमेजिनेशन का यूज करते हैं जिसे शू ओटोमेटिक ही जिसकी पेंट के उपर अच्छा लगने लगता है तो चलिए जला दे रिना करते हैं वे शो कुछ टार्ट करते हैं और स्पैसिफिकेशन प्रार हम करते हैं दोस्तों आपको Alpha Industry 574 का कलर वेटीवर वीद सैडोना सेज एंड कोवर्ट ग्रीन देखने को मिलता है जिसकी कीमत 99.99 डॉलर दी गई है जिसका भारतिक करनसी में प्राइज 75-100 रुपे के आसपास ही पड़ेगा बात रही साइज की तो साइज आपको 6 से लेकर 15 साइज तक मिल जाएगा और अगर आप 100 डॉलर यानि 75-100 रुपे एकदम से चुका नहीं सकते तो कोई बात नहीं आप इसे चार पेमेंट पे भी देकर खरीच सकते हो यानि हर बार 25-25 डॉलर की किस देकर आप शू को खरीच सकते हो अब बात करते हैं स्टाइल कोड की तो शू का स्टाइल कोड दिया गया है ML 574 AI2 जब हम शू को क्वाटर पार्ट की तरब से देखते हैं तो सबसे पहले नजर पड़ती है इस पड़े से न्यू बैलेंस के N लोगो पे जो की गरे प्रीमियम लेडर में स्टीच फॉम में दे रका है रहे बात बाकी बचे पार्ट की जो की ग्रीन शूर मेटरिल वी मैस अपर देखनी को मिलता है यार ये जो शूर मेटरिल यूज कर रख़ा यही मुझे सबसे बहतरिन पार्ट लगाई शू का बात करते हैं शू की आउट्सो लिवा की तो शू की आउट्सो लिवा में आप कॉम्बिनिशन देख सकते हो इनकैप मिडिसोल और सोप फोम का जो की पैरों के कमफर्ट को इंक्रीज करती है इनकैप लेटर के ज़स्ट उपर ग्रे कलर में ब्रेंडिंग दे रखी एनवी की जो की हील स्टेबलाइजर का वर्क करती है दोनों साइड में और इस एनवी की ज़स्टू पर हेल काउंटर पार्ट पर लिखा मिल जाता है ए लेटर जो की अलफा इंडस्ट्रीज को शो करता है और इस वाले हिस्से में ग्रे जाली के साथ साथ ग्रे लेटर का वर्क देखने को मिलता है जिसे बड़े स्टाइल से डिजाइन किया गया है और इसी साइड स्टिकर लगा रखा है कोडियो रखा और चलते हैं शो की दूसरी साइड जहाँ पर as usual same specification देखने को मिलती है विद बड़े से L लेटर के साथ शो की इंसोल औरेंज कलर में दी गई है जिस पर प्रिंट कर रखा है A लेटर और अलफा इंडेस्टीज और E1 लिखाल मिल जाता है शो फोर ट्रेनर टाइप बात करते हैं टंग की तो टंग वे थ्रोट दोनों का कलर हलके गरीन में देखने को मिलता है जिस पर स्टीकर लगा रखा है न्यू बैलेंस लेटर और अलफा इंडेस्टीज का और पांसो चुहतर की ब्रेंडिंग तो अलग से ही दिखाई देती है शू की टोप लाइन वे लेज का कलर वाइट दिया गया है अब बात करते हैं टोबोक्स की तो टोबोक्स पर फुली फुली जाली का वर्क दिया गया है जो की वेंटिलेशन का बहुत बढ़ी अवर्क है और टोटीप शूड मेटियल में देखने को मिलती है और सबसे लास् शूपल सिटी ने मुझे परसनली अट्रेक्ट सा किया है जिसे मैं दस में से साढ़े नो नमबर देना चाहूंगा शू की डिटेल्स पर न्यू बैलेंस कंपनी ने काफी अच्छा कवर्क किया है ऐस कंपेर जन टू नाइक कंपनी जो की रवर आउट्सल में थोड़ा डाम अगर आपको भी चूज की स्पैसिफिकेशन पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बने रहिए तब तक इंडियन जुतावाला के साथ कि की सब्सक्राइब करते हैं